चाहे kitchen में ज़्यादा मलाई बची हो या फिर ज़्यादा नींबू आ गए होंगे मार्केट से तो आपके लिए बेस्ट रेमेडीज़ आज मैं बताने वाली हूँ kitchen tips के साथ तो आप ये रेसिपी को ज़रूर देखिए।
प्रेशर कुकर में आप एक किलो घी मिनटों में बना के तैयार कर सकते हैं, वो भी बचे हुए मलाई से। बहुत ही आसान तरीके से मैंने बनाया है इस रेसिपी को। तो पाँच दिन की ये मलाई से मैंने बहुत ही आसान तरीके से घी निकाल के दिखाया है, वो भी ज़्यादा मात्रा में। आप देख सकते हैं घी की मात्रा कितनी है और मलाई की मात्रा कितनी है। बस इतना ही मलाई से एक किलो दूध मेरे डेली आते हैं, तो बस वही की मलाई पाँच दिन मैंने इकट्ठा की है और ये रेसिपी बना के मैंने तैयार की है। तो कैसे बनाना है घी को और लंबे समय तक आपको कैसे चलाना है वो भी जानकारी मैं दूँगी। अगर आपके घी में वो स्वाद नहीं आता, वो पीलापन टेक्सचर नहीं आता है, तो वो भी जानकारी दूँगी। और अगर दानेदार नहीं बनती है तो वो भी जानकारी मैं देने वाली हूँ। तो सबसे पहले आपको प्रेशर कुकर लेना है। अगर प्रेशर कुकर नहीं जलाना है तो थोड़ा सा पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये देखिए मैंने मलाई लिए हैं। मलाई को थोड़ी देर आपको क्या करना है, फ्रिज से निकाल के इसे इसी तरह रख देना है। और हाँ, जब भी मलाई जमाए तो आप फ्रीज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रीज़र में रखेंगे तो आप महीनों भर भी इस रेसिपी को बनाएंगे ना तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। लेकिन अगर आप फ्रीज़र में नहीं रखना चाहते, फ्रिज में रखना चाहते हैं, तो ये देखिए पाँच दिन की परफेक्ट वाली मलाई है। इसे मैंने फ्रिज में ही रखा था नॉर्मल टेम्परेचर पे। और इसे क्या किया है, ये देखिए पाँच दिन की मलाई मैंने सभी को निकाल ली है। और गैस की स्टोव अभी स्टार्ट है मेरे पास। और स्टार्ट होने के बाद इसमें आपको डाल देना है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से जितने पाँच दिन की मेरी मलाई थी, पाँच दिन की मलाई मैंने थोड़ी थोड़ी इकट्ठा करके रखी थी और अच्छी तरह से मैंने इसे डाल दिया है। पाँच दिन की मलाई में आपको यकीन नहीं होगा कि आप दस दिन के जो दूध के पैसे होते हैं ना वो भी बचाने वाले हैं ये। जी हाँ दोस्तों, और घी आपको पता ही है हज़ार से बारह सौ रुपये किलो ओरिजिनल वाली मिलती है। तो ये रेसिपी आप आराम से बना सकते हैं। और सौ से डेढ़ सौ ग्राम मैंने पाँच दिन की मलाई में ये घी को बना के इकट्ठा किया है। तो देखिए सभी को मैंने मलाई को मिलाया है और प्रेशर कुकर में दो सीटी आने तक आपको पका लेने हैं। दो सीटी जैसे ही आए ना ठंडा होने देना है। उसके बाद ये देखिए आधा काम आपका सोल्व हो जाएगा। ये देखिए घी आपको ऊपर तैरते दिख रहे होंगे और मलाई नीचे बैठी हुई दिख रही होगी। अगर आपको मलाई की कोई रेसिपी बनानी है तो आपको ज़्यादा नहीं जलाना है और अगर मलाई का इस्तेमाल नहीं करना है तो आप इसे अच्छी तरह से आपको पकाना है। ये देखिए ऐसे भी थोड़े से पकाने ही पड़ेंगे क्योंकि अभी घी पूरी तरह से अलग नहीं हुआ है। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको चम्मच लेने हैं और आराम से इसे चलाते रहना है। इधर आप कोई और काम करें और आराम से इधर इस ये चला सकते हैं। गैस की फ्लेम अगर लो करके बनाएंगे तो आपकी जो रेसिपी है ये घी की वो बहुत ही लंबे समय तक चलेगी। और अगर आप थोड़े से तेज़ करके बनाएंगे तो आपकी क्या है थोड़ी सी जल भी सकती है, तो आपको ध्यान रखना है। तो ये देखिए अच्छी तरह से आपको ये टोटल बहुत ही कम मिनट में ये रेसिपी आपकी बनके तैयार हो जाएगी घी की। तो ये देखिए घी अलग हो चुके हैं और मलाई भी अलग हो चुकी है। मैं मलाई का कुछ और इस्तेमाल नहीं करने वाली हूँ। अगर आपकी मलाई बची हुई खुरचन की रेसिपी आप देखना चाहते हैं तो वो भी मैं आप डाल दूँगी। अगर आपको देखना है तो आप मुझे आप कमेंट जरूर करिए। लंबे समय तक घी को फ्रेश रखने के लिए दुकानदारों का ये देखिए आजमाया हुआ ट्रिक है, मैंने यूज किया है खाने का सोडा। अगर खाने का सोडा है तो थोड़ा सा डालिएगा, लंबे समय तक बिल्कुल भी घी है ना ख़राब नहीं होती है। आप कितने दिन भी रख लीजिए। ये देखिए अच्छी तरह से कर दिए हैं। अब चलिए वो तरीका मैं बताने वाली हूँ जिससे ये घी दानेदार बनेगी। तो आपको हल्का सा पानी छिड़क देना है, दो से तीन बार आपको पानी छिड़कना है और अच्छी तरह से पका लेना है। जितने भी पानी के बूंदे हैं ना सभी सोख हो जाने चाहिए। तो क्या हो जाएंगे, घी आपकी बिल्कुल ही दानेदार बनेगी और बहुत ही फ्रेश बनेगी।
ये भी एक सीक्रेट ट्रिक होती है, अगर नहीं जानते हैं तो ये भी आप कर सकते हैं। और अगर आप भैंस का दूध इस्तेमाल करते हैं और बिल्कुल ही वाइट बनती है आपकी घी, तो आपको क्या करना है, हल्के से हल्दी का इस्तेमाल करना है। हल्की सी हल्दी लेनी है और इसमें डाल देना है। मेरे गाय के ही घी थे तो ये देखिए पीलापन नेचुरल आया है, कुछ भी मैंने ऐड नहीं किया है। और ये कितनी आसानी तरीके से मैंने घी को निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। अगर आप घी से बटर बनाने की रेसिपी देखना चाहते हैं तो वो भी मेरे चैनल में पड़ी है। जन्माष्टमी आ रही है, बटर बनाने का रेसिपी देखना चाहते हैं या फिर कान्हा प्रसाद स्पेशल रेसिपी देखना चाहते हैं तो वो भी मेरे चैनल में पड़ी है, आप जाके देख सकते हैं। तो ये देखिए एक छन्ने को लेना है और अच्छी तरह से आपको इसे छान देना है। ये देखिए अच्छी तरह से छन जाएँगे और आराम से इस घी का इस्तेमाल आप रोटी में, सब्जी में या फिर आप कुछ भी स्पेशल वाली रेसिपी बनाते हैं ना तो घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने घी का इस्तेमाल से बहुत सारी टेस्टी वाली रेसिपी बना रखी है, नहीं देखिए तो जाके देखिए। और हाँ, शॉर्ट रेसिपी भी मेरे चैनल में मिल जाएगी तो आप वो भी देख सकते हैं। तो अच्छी तरह से आपको छान लेना और आप देख सकते हैं वजन आप देख सकते हैं पाँच दिन के घी में कोई भी विश्वास नहीं करने वाला है कि लगभग डेढ़ सौ ग्राम मैंने घी को निकाल लिया। पाँच दिन के दूध का रेट कितना होता है आप जोड़ सकते हैं और डेढ़ सौ ग्राम घी का रेट कितना होता है ये भी आप जोड़ सकते हैं और आप हमें बता सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग ट्रिक है। कुकर में अगर कभी घी नहीं बनाए ना तो एक बार ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही अच्छी लगेगी आपको। और जितने भी तामझाम वाली रेसिपी बनाते हैं ना घी निकालने के, वो सारे भूल जाने वाले हैं और आपका कुकर भी बिल्कुल भी नहीं जलने वाला है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी ये हमें आप ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।
नींबू से अचार तो बनाएँगे लेकिन बिल्कुल ही अलग तरीके के अचार होंगे और बनाने में बहुत ही मज़ा आएगा और आसान भी होने वाले हैं। और इसे आपको बनाने में एक फ़ायदा है कि धूप की कोई भी ज़रूरत नहीं है और दो की जगह चार रोटी खाएँगे और चावल रोटी सब ज़्यादा बढ़ जाने वाले हैं, इतनी ये टेस्टी बनती है। तो बरसात के मौसम में ये इस रेसिपी को बनाई जाती है क्योंकि इसमें धूप की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए बीस से पच्चीस मैंने नींबू को लिया है, ये कागज़ी वाली नींबू है, बिल्कुल इसके जो लेयर होते हैं ना बहुत पतले होते हैं। तो इसे अच्छी तरह से धो के साफ कर लेना है और जितने भी एक्स्ट्रा पानी है सबको सुखा लेना है। अगर हल्की सी धूप है तो धूप में डाल दीजिए, अच्छी तरह से सूख जाएगी, पोंछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद आपको कटिंग लगानी है। कटिंग लगा के एक काम करना है, जितने भी बीज वगैरह है ना सभी बीज को निकाल देने हैं। आधा काम इसका जो होता है ना कड़वापन टेस्ट आने का, वो बीज का होता है। तो बीज अगर निकाल देंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो बस थोड़ी सी मेहनत है, बीज को अच्छी तरह से निकाल देना है, आराम से चार टुकड़े में काटे और जितने भी बीज वगैरह है सभी को निकाल के छोटे छोटे टुकड़े में जैसे मैंने काटा है काट लेना है। फिर आपको इस्तेमाल करना है मिक्सर के पोट का। मिक्सर के पोट में ही इस रेसिपी को आप बना सकते हैं। नहीं है मिक्सर के पोट, अगर प्रेशर कुकर में आप बनाना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करें, वो भी मैं जानकारी जरूर दूंगी। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा मात्रा लेना है और अच्छी तरह से, ज़्यादा बारीक नहीं पीसना, बिना पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है और दरदरा सा इसे पीस लेना है। अब चलिए मात्रा मैं बताने वाली हूँ। तो ये देखिए चम्मच है, नॉर्मल वाले चम्मच है, सभी के घरों में ये चम्मच आपको मिल जाएंगे। बस उसी से मैं मात्रा आपको तय करने वाली हूँ। तो ये देखिए एक चम्मच से थोड़ा सा कम मैंने मेथी का दाना लिया है और वही चम्मच का इस्तेमाल करके अब दो चम्मच मैंने ले रही हूँ सौंफ। ये देखिए सौंफ है अचार में इसका जो टेस्ट है ना बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। फिर एक चम्मच आपको अजवाइन लेना है और दो चम्मच भर के ले लेने हैं जीरा। देखिए जीरा का जो टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा आता है। कभी भी आपने घर में ये मसाले को तैयार नहीं किया है तो वो जितने भी मैंने अचार की रेसिपी बनाई है सब में मैंने घर के ही मसाले का इस्तेमाल किया है, तो आराम से बना सकते हैं। तो दो चम्मच मैंने धनिया लिए हैं, उसके बाद मैंने दो चम्मच काली वाली राई ली है और इसको क्या करना है, अच्छी तरह से भून लेना, थोड़ी सी खुशबू आने देना है, तब तक इसको भूनना है अच्छी तरह से। ये देखिए लगातार एक से दो बार चलाएंगे ना तो अच्छी तरह से भून जाएंगे। उसके बाद एक चम्मच मैंने डाल दी है कलौंजी। कलौंजी में अगर अचार में अगर नहीं डालेंगे ना तो वो टेस्ट नहीं आता, इसलिए थोड़ी सी कलौंजी ज़रूर डालिए। कम डालेंगे तो काला भी नहीं होगा और जो इसको टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। अगर रेडीमेड आप अचार हमेशा खाते हैं और घर में कभी भी इस तरह के अचार नहीं बनाए ना तो एक बार ज़रूर बनाइए। सात से आठ मैंने ले लिए हैं लाल वाले मिर्ची, ये देखिए बहुत तीखे हैं इसलिए मैंने सात से आठ लिए। अगर आपको और भी ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इतना परफेक्ट है। ये देखिए सात से आठ मिर्च को भी भून लिए हैं और अच्छी तरह से मसाले को भी भून लिया है। उसके बाद क्या करना है, थोड़ी देर इसे आपको इसी में छोड़ देना है। उसके बाद दरदरा सा इसे कूट लेना है। उसके बाद ये देखिए नींबू है, नींबू को आपको पहले ही मैंने बता दिया अच्छी तरह से धोकर सुखा लेना है। ये देखिए कपड़े की मदद से आपको अच्छी तरह से जितने भी एक्स्ट्रा पानी है सभी को सुखा लेने पड़ेंगे। इससे क्या हो जाएंगे, चार से पाँच साल आराम से चलेंगे। नींबू के जो बीज होते हैं बीज भी अच्छी तरह से निकाल लेना जैसे मैंने दिखाया है, और मिक्सर के पोट में डाल के अच्छी तरह से पीस लेना। मैंने फिर से बता दिया आपको, ये चीज़ करना बहुत ही ज़रूरी है, तभी मैं अचार में जो है ना बहुत लंबे समय तक चलेगी, ये आपको बात का ध्यान रखना है। तो ये देखिए अब मैं पीस के दिखाने वाली हूँ कितना मैंने पीसा है। तो ये देखिए दरदरा सा, बिल्कुल ही दरदरा सा मैंने पीस के तैयार कर लिया है। अब आपको आता है नाप, नाप कितना लेना है और कैसे इसका इस्तेमाल करना है, अब चलिए मैं वो जानकारी देने वाली हूँ। तो थोड़े से दाने को मैं अलग करने वाली हूँ। ये देखिए थोड़े से दाने को मैंने अलग कर लिया है और सभी को अच्छी तरह से दरदरा सा पीस लिया है। ये देखिए दरदरा सा पीस लेना है। अब क्या करने वाली हूँ, अब चलिए मैं दिखाने वाली हूँ। तो इसका कड़वापन खत्म करने के लिए फिर से मैंने थोड़ा सा तेल डाला, बहुत ही कम तेल का इस्तेमाल करना है। थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए आपको हींग डाल देनी है और हींग अच्छी तरह से तड़कने के बाद आपको डाल देना है ये नींबू के पल्प। तो एक कटोरी का इस्तेमाल करना है और ये देखिए कटोरी की मात्रा से मैंने सभी नींबुओं का इस्तेमाल किया है। तो ये देखिए छोटे से कटोरी है, आप देख सकते हैं कितना है। तो दो कटोरी मैंने डाला है, जितना आपको बनाना है अपने हिसाब से देख सकते हैं। तो मैंने तीन कटोरी पूरे अच्छी तरह से मैं इसमें डालने वाली हूँ और तीन कटोरी का ये मैं अचार बनाने वाली हूँ। अभी और भी एक कटोरी बचा है तो चार कटोरी टोटल अच्छी तरह से पीसने के बाद हुए तो तीन कटोरी का इस्तेमाल मैंने कर लिया है। अब एक कटोरी का इस्तेमाल और भी करने वाली हूँ। दो तरीके के मैं अचार की रेसिपी बनाने वाली हूँ। तो ये है बिल्कुल चटपटा खट्टा मीठा, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। मीठा तो नहीं होगा, चटपटा और बिल्कुल ही तीखापन आएगा इस अचार में। तो एक चम्मच भर के आपको हल्दी का पाउडर डालना है और उसके बाद मिर्ची का पाउडर डाल देना है। आपको जितना तीखा लगे ना उसके अनुसार डाल सकते हैं। हल्का सा मिर्ची का पाउडर डाला है क्योंकि मैंने मसाले में भी अच्छी तरह से मिर्ची का इस्तेमाल किया है, इसीलिए। इस तरह अगर आप भून के बनाएंगे ना तो जो कड़वापन टेस्ट होता है नींबू का वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि इसमें मैंने क्या हुआ छिलके भी पीस दिए हैं। छिलके भी पीसने के क्या हो जाता है, कड़वापन हो जाता है। तो ये आपको काम करना है, अच्छी तरह से भून लेना, हल्का सा इसको पका लेना है। उसके बाद ये देखिए थोड़ा सा मैंने मसाले को बचा लिया है और सभी मसाले का इस्तेमाल मैंने खट्टे वाले अचार में कर लिया है। बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। कभी भी इस तरह के, के अचार नहीं बनाए हैं तो कम तेल में ये अचार बना सकते हैं और चार से पाँच साल आराम से चल जाएंगे अगर अच्छी तरह से बनाएंगे तो। तो ये देखिए अच्छी तरह से सभी को मसाले को मैंने मिला लिया है। जितने भी थोड़े से रस है ना थोड़े से सूख जाने चाहिए। उसके बाद क्या करना है, अब पारी आती है नमक की। तो नमक डालना आपको थोड़ा सा ज़्यादा, नींबू और कुछ भी अचार बनाते हैं तो नमक की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा होती है। तो ये देखिए नमक भी मिला दिया है मैंने और अच्छी तरह से चला दिया है। ये देखिए अभी मेरे पास एक और आम के अचार की रेसिपी है जो बहुत लोगों ने ज़्यादा पसंद किया है, बिल्कुल ही नाप के साथ है। पाँच किलो आम के अचार की रेसिपी है, तीन किलो आम के अचार की रेसिपी है, नहीं देखा है तो जाके देख सकते हैं। एक चम्मच मैंने भर के डाल दिया है कश्मीरी मिर्च। ये देखिए कश्मीरी लाल मिर्च से ना इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और जो कलर है ये देखिए कलर अभी ही देख सकते हैं कितना चेंज हो चुका है। इसीलिए अगर लाल मिर्च है कश्मीरी वाले तो आप ज़रूर डालिएगा, नहीं है तो उसके बिना भी बना सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। फिर इसे क्या करना है, अच्छी तरह से ठंडा होने देना, ठंडा होने के बाद ही इसका इस्तेमाल करना है। अब चलिए जो एक कटोरी और मेरे नींबू के पल्प जो बचे हैं ना उसका इस्तेमाल करके मैं एक और अचार बनाने वाली हूँ। तो ये देखिए एक कटोरी मैंने नींबू का पल्प का इस्तेमाल किया है और डायरेक्ट मैंने ये देखिए इस तरह से आपको कोई भी बर्तन जार जो भी है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वही कटोरी से फिर आपको डालना है चीनी। तो ये देखिए एक कटोरी अगर नींबू के आपके पल्प बचे हैं तो दो कटोरी चीनी आपको डाली देने हैं, कम ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है, आराम से दो कटोरी चीनी डाल देना है। और ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। बहुत ही टेस्टी वाली अचार बनती है। मैंने कई बार इस अचार को घर में बनाया है और इतनी सबको पसंद आती है कि अगल बगल को भी मैं देती हूँ और इतनी ये टेस्टी लगती है। अगर कभी नहीं खाए ना तो ज़रूर खाइएगा, खट्टा मीठा बिल्कुल ही यूनिक सा फ्लेवर आता है। ये देखिए टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने थोड़ा सा काले नमक के टुकड़े को डाल दिया है, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। फिर मैंने स्वाद वाले नमक थोड़ा सा डाल दिया है। उसके बाद जो बचे हुए मसाले थे ना, मैंने बचे हुए मसाले का भी इस्तेमाल किया है। थोड़ी सी हल्दी भी मिला दी है इसमें। ये देखिए सभी चीज़ों को मैंने मिला दिया है। ये खट्टे मीठे वाले अचार बनने वाले हैं तो इसमें क्या करना है, देखिए थोड़ी सी लाल मिर्ची को भी मिला दिया है और अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। इसे पकाना वगैरह कुछ भी नहीं है। जो चीनी है ना, चीनी से ही इसकी कड़वाहट खत्म हो जाएगी। लेकिन हाँ, आपको एक चीज़ करना है कि 10 से 15 दिन इसे हाथ नहीं लगाना, 10 से 15 दिन इसे आपको घर में इसी तरह छोड़ देनी है जब तक चीनी अच्छी तरह से गल ना जाए। जैसे ही गलेंगे ना इसका टेस्ट बढ़ जाएगा। जैसे जैसे ये पुराने होंगे अचार इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। लेकिन कम से कम इसे पंद्रह दिन आपको इसी तरह छोड़ना है ताकि ये जितने भी नींबू के कड़वापन टेस्ट है वो ख़त्म हो जाए। और जो पहले जो रेसिपी बनाई है ना नींबू के अचार के, उसे भी आपको पंद्रह दिन कम से कम उसे छोड़ना ही पड़ेगा, क्योंकि इसे एक तो मैंने कम बहुत तेल का इस्तेमाल किया है और कभी भी नींबू का अचार इस तरह बनाएंगे तो थोड़े कड़वे बनते हैं। तो इसे आपको बिल्कुल ही अच्छी तरह से ठंडा होने देना है। और ये देखिए बहुत ही कम तेल में ये रेसिपी बनती है। आप चाहे तो पाँच से छः साल अगर चलाना चाहते हैं तो हल्के से आप तेल और ऐड कर सकते हैं। हो जाएंगे उसके बाद क्या करना है आपको देखना है। ये देखिए अच्छी तरह से चीनी गल चुकी है और ये मीठे नींबू वाली अचार की रेसिपी तैयार हो चुकी है, जिसे रोटी पूरी पराठे के साथ खाएंगे ना तो बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा। और ये देखिए चटपटे वाले नींबू के अचार की रेसिपी तैयार हो चुकी है। थोड़ा सा मैंने तेल ऐड कर दिया, सरसों का तेल ऐड करना है। और ये देखिए कितनी अच्छी तरह से गल चुकी है, बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल ही फ्लेवरफुल बनती है ये अचार। अगर कभी नींबू की इस तरह की अचार की रेसिपी नहीं बनाई है ना तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। और मेरे चैनल में बहुत सारे बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके की अचार की रेसिपी मैं डाल रखी हूँ सही नाप के साथ, जो कभी आपने नहीं बनाई, अगर सही नाप आपको नहीं आता है तो आप जाके देख सकते हैं। ये भी देखिए पच्चीस नींबुओं का मैंने इस्तेमाल किया है और ये देखिए आराम से दो तरीके के नींबू के अचार बना के तैयार कर सकते हैं, जो बरसात में बहुत ही सस्ते मिलते हैं और इसे आप आराम से साल भर खा सकते हैं। तो कैसी लगी ये दोनों रेसिपी ये हमें आप ज़रूर बताएं।